हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yct Books के आप सब वेबसाइट पर स्वागत है। प्लीज़ जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बगल में बेल आइकन के बटन है उसे भी प्रेस कर देंगे। दोस्तों मैं कल आप लोगों से ना फ्लूइड मैकेनिक्स के पार्ट नंबर 11 में एक क्वेश्चन किया था, उस क्वेश्चन का आंसर जो लोग दिए ना वो लोग जल्दी से मिला लीजिए, और जो लोग नहीं दिए ना बहुत ही ध्यान से देखेंगे क्योंकि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या था, इन ए फ्लोइंग फ्लूइड, एक फ्लूइड जो है फ्लो हो रहा है, ये पार्टिकल बे प्रोसेस है, उसके पार्टिकल ना पॉस हो सकते हैं। किस तरीके से हो सकते हैं, देखिए ऑप्शन नंबर इसमें डी सही था, इनर्टियल एनर्जी में पॉस हो सकते हैं और प्रेशर एनर्जी में भी पॉस हो सकते हैं और काइनेटिक एनर्जी में। देखिए इन तीनों एनर्जी में ना पॉस होते हैं, आप लोग जानते ही होंगे बर्नौली थ्योरम के अकॉर्डिंग। चलिए अब इस क्वेश्चन के बारे में देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये फ्लोइंग फ्लूइड ये पार्टिकल में प्रोसेस, ये एक ये फ्लूइड जो है ना वो फ्लो हो रहा है, उसके पार्टिकल किस तरीके से पॉस हो सकते हैं। देखिए इनर्टियल एनर्जी में पॉस होते हैं, प्रेशर एनर्जी में पॉस होते हैं और काइनेटिक एनर्जी में भी पॉस होते हैं, और एक एनर्जी और होती है जो एलिवेशन कहिए या ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है ना, इन सब में पास होता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये देखिए Navier Stokes equation are useful in the analysis of, जो नेवियर स्टोक इक्वेशन होता है ना वो यूजफुल होता है इन सब में से किस में से। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा जल्दी से बताइए, आपके पास मात्र दो सेकंड का समय है। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें बी सही हो जाएगा, विस्कस फ्लोज में जो है ना ये बहुत ही अच्छे तरीके से नेवियर स्टोक लगता है, यूजफुल होता है, ये समझ जाइए। चलिए इसके बारे में देख लीजिए, the Navier Stokes equation of motion of fluid consider only gravity. देखिए जो नेवियर स्टोक इक्वेशन में जो फ्लूइड फ्लो होता है ना उसकी मोशन होते हैं, देखिए ग्रेविटी होता है और प्रेशर होता है और विस्कस फोर्स जो है इन सब में इन ये सभी लगते हैं। और एक ये ना hence the equation are applicable in flowing either laminar by the viscous flow, यह कह सकते हैं ना जो ये नेवियर इक्वेशन जो होता है ना ये अप्लीकेबल किस लिए होता है, किस फ्लो के लिए होता है, लेमिनार के द्वारा होता है, किसके, विस्कस फ्लो में, ठीक है, इसके लिए भी बहुत अच्छा होता है। देखिए और भी है ना, देखिए there is no term in these equation to count compressibility turbulent. देखिए इसको हम ना कम काउंट नहीं कर सकते हैं, क्या इनकम्प्रेसिबिलिटी टर्बुलेंस जो होते हैं ना, कितने मुड़ रहा है कितनी बार नहीं, इसको हम काउंट नहीं कर सकते। और तो ना इसका सरफेस टेंशन भी नहीं होता है, इसमें कोई भी उतना नहीं लगता है, सरफेस टेंशन के अकॉर्डिंग भी नहीं लगता है। और देखिए बट लेकिन इसमें क्या लगता है ना, but the viscous और लेमिनार फ्लो हैज़ वेरी लो। देखिए जो लेकिन इसमें क्या होता है, जो विस्कस कहिए या लेमिनार फ्लो होता है ना, बहुत ही रोल लो रेनॉल्ड नंबर में लगता है। किस तरीके या हम इस तरीके से कह सकते हैं ना, नेवियर स्टोक इक्वेशन के अकॉर्डिंग जब हम सॉल्व करेंगे ना तो उसका एनालिटिकल क्या आ जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, आर ई मतलब Reynold number is less less than one, ठीक है, बहुत ही कम होता है एक से। चलिए अब इसके बारे में देख लेते हैं ना, अब अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिल रहे होंगे, बस आप लोग ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए।
और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो ना तो एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। ये रहा हमारा बहुत ही अच्छा न्यूमेरिकल है ना, इसको जल्दी से कर लेते हैं। Water flowing through variable cross section pipe has velocity of 2 metre per second at cross section area 0.4 metre square. देखिए 0.4 मीटर स्क्वायर जो क्रॉस सेक्शन एरिया है ना, उसके वहाँ पर जो वेलोसिटी कितनी दी है, 2 मीटर पर सेकंड है। देखिए ये हमारा एक वाटर है, देखिए मैं फिगर बना के बता रहा हूँ, ये हमारा ये पाइप है, ठीक है। यहाँ फर्स्ट जो क्रॉस सेक्शन एरिया है यहाँ पर 2 मीटर पर सेकंड दिया है इसका वेलोसिटी, और जब एरिया 2 हो जाता ना वहाँ पर इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी वो हमें निकालना है। देखिए क्रॉस सेक्शन एरिया इसमें लिखा है the velocity of water at cross section area of 0.1 metre square per second. देखिए जो क्रॉस सेक्शन एरिया है ना ए टू जिस जो था मैं अभी बताया था आपको फिगर बना करके, वहाँ पर उसकी वेलोसिटी कितनी होगी यही बताना हमें। देखिए आपको इस क्वेश्चन को मुझे नहीं लगता कोई छोड़ेगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा है, जल्दी से लगा के बताइए। देखिए मैं इतना इतना आप लोग बता देता हूँ, कंटिन्यूटी इक्वेशन इस पर लगेगा, ठीक है। अब कंटिन्यूटी इक्वेशन में आप लोग एरिया टू पे वेलोसिटी निकाल सकते हैं, जल्दी से निकाल दीजिएगा। चलिए आप लोग निकाल दिए होंगे, ऑप्शन मिला लीजिए कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर इसमें डी सही है। देखिए किस तरीके से लगा है ना, देखिए जो डाटा हम दिए हैं ना उसको पहले हम नोट कर लेते हैं। जो बी वन दिया है पहले क्रॉस सेक्शन के अकॉर्डिंग उसकी वेलोसिटी कितनी थी, 2 मीटर पर सेकंड थी, ठीक है। और पहला क्रॉस सेक्शन एरिया जो था 0.4 मीटर स्क्वायर दिया था, ठीक है। और दूसरे क्रॉस सेक्शन एरिया हमें दिया था और वहाँ पर वेलोसिटी हमें निकालनी थी। दूसरा cross section area 0.1 metre square metre square होता है दिया था। और अब हम इस पे ना कंटिन्यूटी इक्वेशन लगाएंगे, A one B one equal to A two B two लगा देंगे। और ए वन की वैल्यू कितनी थी, 0.4 मीटर स्क्वायर यहाँ पर रख देंगे। और वेलोसिटी ए वन पे कितनी थी, 2 मीटर पर सेकंड दी थी। और एरिया ए टू जो कितना cross section area A two था 0.1 दिया था और वेलोसिटी हमें निकालनी थी। देखिए अब सभी वैल्यू को हम पुट कर देंगे ना तो हमारा बी टू आ जाएगा 8 मीटर पर सेकेंड आएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ही आसान था, आप लोग लगा दिए होंगे। और दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत होती ना तो हमारे व्हाट्सएप नंबर जो दिए रहते हैं ना वहाँ से आप लोग संपर्क कर सकते हैं। और वहाँ पे देखिए कमेंट्स बॉक्स में आप लिख करके ना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। आप लोग कोई क्वेश्चन पूछिए तो सही, अगर उसका जवाब ना मिले तो फिर बताइएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा ना एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और हमारे Yct Books के ऑप्शन वेबसाइट पर सभी प्रकार की बुक्स अवेलेबल होती हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार की बुक्स की ज़रूरत है ना तो हमारे Yct Books के ऑप्शन वेबसाइट पर जाकर के वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और देखिए हमारे टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से ना बहुत सारे पीडीएफ प्रोवाइड होते रहते हैं। और देखिए कोई दिक्कत हो रही है अगर तो व्हाट्सएप नंबर तो हमारा दिए रहते हैं, वहाँ से आप लोग कांटेक्ट करेंगे तो आपका रिप्लाई जो भी आंसर होगा ना आपको मिल जाया करेगा। चलिए ये हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए which of the following is not an application of Bernoulli equation. इसमें से ना कौन सा ऐसा है जो, कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है ना जो बर्नौली इक्वेशन के अकॉर्डिंग अप्लीकेबल नहीं होगा। देखिए वेंचुरी मीटर, वेंचुरी मीटर तो है, आप लोग जानते ही होंगे। देखिए ओरिफिस मीटर, हाँ ये भी तो है, पीटोट मीटर ये भी है। देखिए एनेमोमीटर, एनेमोमीटर होता है, एनेमोमीटर नहीं होता है। देखिए ये वेलोसिटी नापता तो है, वेलोसिटी मेजर तो किया जाता है एनेमोमीटर से, लेकिन बर्नौली इक्वेशन के लिए ये अच्छा नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब देख लीजिए इसके बारे में आप लोग खुद ही जान जाएंगे। वेंचुरी मीटर क्या होती है ना, उसके बारे में देखिए। It is a converging diverging tube to measure low velocity और डिस्चार्ज। यह जो है जहाँ पर कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग जो ट्यूब होता है ना, वहाँ पर उसकी वेलोसिटी कितना, वेलोसिटी कहिए या डिस्चार्ज उसमें कितना लो हो रहा है ना, वही जो मेजर करता है, ठीक है, वेंचुरी मीटर। और देखिए ओरिफिस मीटर जो होती है ना, it is a hold plate, जी इसको जो है वेंचुरी मीटर, ओरिफिस मीटर, ये होल्ड प्लेट को करती है इन पाइप कैरिंग फ्लूइड, जहाँ पर पाइप, जिस पाइप के द्वारा जो है फ्लूइड को ले जाया जाता है। The small cross section area, जो स्मॉल जो क्रॉस सेक्शन एरिया होती है ना, वो बहुत ही कम होती है। The whole area plate, जो प्लेट की होल एरिया होती है ना, उससे कम होती है। और, और क्या होती है ना, and found a little down stream of plate, और उसमें जो हम प्राप्त कर सकते हैं बहुत ही छोटी सी डाउन स्ट्रीम प्लेट में, प्लेट, ठीक है। चलिए अब एनेमोमीटर क्या होता है, देखिए जो ऑप्शन हमारा गलत था, it measure the fluctuation, देखिए इसको हम मेजर करते हैं fluctuation of velocity in turbulent flow for using the concept of conver-, convection, ठीक है। कन-, जो हमारा कॉन्सेप्ट होता है ना, कन्वेक्शन कॉन्सेप्ट है, उसको हम यूज कर सकते करके इसका जो फ्लक्चुएशन स्पीड होती है ना टर्बुलेंट में, उसको मेजर करते हैं एनीमोमीटर के द्वारा। और पीटो ट्यूब क्या होती है ना, उसका यूज होता है, देखिए it measure the flow velocity, इसका भी यूज़ किया जाता है, वेलोसिटी जो उसमें फ्लो होती है पाइप में, ओपन चैनल के, चाहे ओपन चैनल में कहिए, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ओपन चैनल में जो वेलोसिटी फ्लो होती है ना, उस पीटो ट्यूब का वही काम होता है, उसको मेजर करना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए venturimeter is use to measure flow of fluid in pipe when pipe is, देखिए वेंचुरीमीटर जिसका यूज किया जाता है मेजर करने के लिए फ्लूइड, जो फ्लूइड पाइप पे फ्लो हो रही है, तब वहाँ पर जो पाइप उसमें लगती है ना, किस तरीके का पाइप उसमें लगता है जो उसमें फ्लूइड को मेजर किया जाता है, चाहे हॉरिजॉन्टल कहिए या वर्टिकल कहिए, या वर्टिकल फ्लो जो उसमें डाउन वर्ड हो रहा है, या वर्टिकल फ्लो हो रहा है जिसमें अपवर्ड हो रहा है, या कहिए एनी इन एनी पोजीशन, चाहे किसी भी पोजीशन पर, चाहे हॉरिजॉन्टल हो या वर्टिकल हो, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, एनी पोजीशन पर, ठीक है, किसी भी पोजीशन पर यह उपलब्ध होता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए इसके बारे में देख लीजिए।
देखिए ऑप्शन नंबर इसमें डी सही था, फिर भी वेंचुरी मीटर के बारे में दिए है ना, इसको भी हम लोग एक, अभी एक बार पढ़े ना, फिर से देख लेते हैं। इट इज ये कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग ट्यूब, ये कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग जो ट्यूब होता है ना उसमें लो वेलोसिटी या कहिए डिस्चार्ज को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है वेंचुरी मीटर का। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। The energy loss in flow through nozzle as compare to venturimeter, जो एनर्जी लॉस होती है फ्लो के दौरान नोजल के कंपेयर में वेंचुरी मीटर में, इस वेंचुरी मीटर के कंपेयर में नोजल का क्या होता है। देखिए नोजल में जो है ना एनर्जी अधिक लॉस होती है। ऑप्शन नंबर इसमें बी सही हो जाएगा। आप लोग जानते होंगे ना किस तरीके से होता है। देखिए इसके बारे में देखिए अभी आप लोग खुद ही जाएंगे जान जाएंगे। The energy loss in flow through a nozzle as compare to, देखिए जो एनर्जी लॉस होती है फ्लो के दौरान नोजल में किसके कंपेयर में, कंपेयर कर वेंचुरी मीटर से अधिक जो है लॉस होती है एनर्जी किसमें, नोजल में। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। When venturi meter is inclined, जब वेंचुरी मीटर ना इंक्लाइंड में हो जाए, मतलब एक कुछ एंगल बनाए, then for a given flow it will show. देखिए तब वहाँ पर ना जो फ्लो हो रहा है क्या शो करता है, देखिए सेम रीडिंग शो करता है। ये मत कहिएगा यहाँ पर दूसरी रीडिंग चेक करेगा, और अभी आप मैं कहा ना किसी भी पोजीशन पे रहेगा वेंचुरी मीटर तो उसका यूज हम कर सकते हैं मेजर करने के लिए। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा। उसी के अकॉर्डिंग यहाँ हम डायरेक्ट लगा सकते थे ना, सेम रीडिंग देगा। चलिए अब इसके बारे में देख लीजिए। तो वेंचुरी मीटर इज इंक्लाइंड, चाहे वेंचुरी मीटर ना इंक्लाइंड हो जाए, then for a given flow it will be show same reading. तब तो उसमें जो फ्लो होगा ना हमें क्या दिखेगा, सेम रीडिंग ही दिखेगा। देखिए अभी मैं इसके पहले जब क्वेश्चन सॉल्व किया था ना तो उसमें बताया था आप लोग कोई भी क्रॉस सेक्शन हो, चाहे हॉरिजॉन्टल पाइप लगा दो या वर्टिकल पाइप लगा दो, वर्टिकल डाउनवर्ड लगा दो या वर्टिकल अपवर्ड लगा दो, तब भी वहाँ पर जो है जो रीडिंग आएगी ना वो सेम ही आएगी। ठीक है, चलिए ये हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ना, इसको जल्दी से आप लोग पढ़ लीजिए। इफ है ए वन, यदि ना यदि हमसे कह रहा है A one and A two represent of area, A one और ए टू ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं दो क्रॉस सेक्शन एरिया को, और जी रिप्रेजेंट कर रहा है ना ग्रेविटेशनल फोर्स को, और एच रिप्रेजेंट कर रहा है ना लेंथ को, और इसमें क्यू जो रिप्रेजेंट कर रहा है ना डिस्चार्ज को, क्यू जो रिप्रेजेंट करता है डिस्चार्ज को, then the through a venturi meter is given. तब उस जो वेंचुरी मीटर में ना क्या होगा, क्या क्या इक्वेशन बन सकता है। देखिए इसके बारे में ना तो मुझे नहीं लगता कोई भी छोड़ेगा, ऑप्शन देखते ही लगा देंगे। चलिए ऑप्शन देख लीजिए। देखिए ऑप्शन तो देख ही लिए होंगे, ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही है जल्दी से बताइए। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, Q equal to A one into A two upon under root में A one square minus A two square into हम कह सकते हैं अंडर रूट में टू जी एच होता है। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर सी सही था। इसके बारे में मुझे नहीं लगता कोई भी कोई भी जो है ना स्टूडेंट इसको छोड़ा होगा। चलिए ये रहा हमारा, इसके बारे में और सारे क्वेश्चन है ना, इसके जो फैक्ट है उसको देख लीजिए। Discharge through venturi meter is given as, जो डिस्चार्ज होता है ना वेंचुरी मीटर में क्या दिया रहता है, क्यू इक्वल टू होता है A one into A two upon under root में A one square minus A two square into under root में टू जी एच, ठीक है। यही होता है डिस्चार्ज जो होता है वेंचुरी मीटर में, ठीक है। इस फैक्ट को आप लोग जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन है ना बहुत बार सीधे एक क्वेश्चन ही पूछता है, जैसे अभी पूछा था, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Bernoulli theorem deals with the principle of conservation of, देखिए बर्नौली थ्योरम जो होता है ना किसके साथ डील करता है, जो प्रिंसिपल होता है कन्वर्जेशन का उसके साथ। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, क्या कन्वर्जेशन करता है, देखिए ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, मास को कन्वर्जेशन करता है, ठीक है। देखिए अब इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा, बर्नौली एनर्जी, एनर्जी कन्वर्जेशन करता है, सॉरी हाँ देखिए अभी आप लोग को पता ही होगा सभी जो प्रिंसिपल होते हैं ना बर्नौली थ्योरम के, जो प्रेशर एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है, ये सभी को टोटल हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें ए सही था फिलहाल। देखिए Bernoulli question, Bernoulli theorem deals with the principle of conservation of energy. Bernoulli theorem जो होता है ना ये डील्स करता है किसके साथ, जो प्रिंसिपल होती है कन्वर्जेशन एनर्जी की उसके साथ है, ठीक है। देखिए कन्वर्जेशन एनर्जी किस सर्किट से होती है उसको देख लीजिए एक बार। बर्नौली इक्वेशन को हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं ना, एक बार उसको देख लीजिए। Bernoulli equation is obtained by integration the Euler's equation of motion. जो एलर्स इक्वेशन होता है ना मोशन का, उसको हम इंटीग्रेट कर देंगे ना तो बर्नौली इक्वेशन हमें प्राप्त हो जाती है, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। देखिए किस तरीके से होगा, देखिए जो प्रेशर, जो प्रेशर एनर्जी होती है delta D P upon integration D P upon rho, देखिए plus integration G D Z plus integration B into D B equal to constant, ये होता है, ठीक है। जब इंटीग्रेशन यहाँ पर लग गया है तो जाहिर सी बात है जो वन अपान रो है ना इस तरीके से ये बाहर आ जाएगा और डी पी पे इंटीग्रेशन लग जाएगा। ये तो आपको पता होगा इस तरीके से इंटीग्रेशन निकालना, ठीक है। मुझे नहीं लगता इंटीग्रेशन किसी को भूला होगा, ठीक है। इंटीग्रेशन बहुत ही सिंपल था। देखिए अब डी डी एक्स जब अब यहाँ पर जब हम इंटीग्रेशन दूसरे पे लगाएंगे यहाँ पर, तो ये जी हमारा जो रहेगा ना कांस्टेंट है, तो जाहिर सी बात है जी बाहर आ जाएगा और delta D Z D Z जो रहेगा ये इंटीग्रेशन पे हो जाएगा, आपको पता ही है। इसी प्रकार से बी बाहर आ जाएगा और डी बी जो रहता है ना ये कांस्टेंट है, इस पर रह जाएगा। देखिए आपको ये सब फैक्ट पता ही होगा। अब जब हम इंटीग्रेशन हटाएंगे ना तो ऊपर जो हमारा जी बचा था नीचे सभी में जी से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा पी अपान, देखिए अभी मैं यहाँ पर जब निकाला था जी का वैल्यू, देखिए यहाँ पर जब हम जी इंटू डी जेड निकाले थे ना, तो यहाँ पर जब आएगा जेड इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो हमारा जब जी को हटाने के लिए इसमें जी से मल्टीप्लाई करेंगे यानी सभी फैक्ट में, तो जी से जी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब इसमें जो हम रख देंगे ना, पी अपान रो जी हो जाएगा plus B square upon two G हो जाएगा प्लस जेड हो जाएगा इक्वल टू कांस्टेंट आ जाएगा, इतना फैक्ट आ जाएगा तुरंत ही। यही होता है हमारा बर्नौली इक्वेशन, जहाँ पर पी अपान रो जी जो होता है ना ये प्रेशर हेड होता है, और B square upon two G जो होता है काइनेटिक हेड होता है, और जेड इक्वल टू होता है ना पोटेंशियल होता है हेड होता है, ठीक है। इतना फैक्ट आपको पता होगा, बस यही जानना जरूरी था आपके लिए। देखिए हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ना, इसको भी एक बार देख लीजिए। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, इसको हल्के में मत लीजिएगा। If P one and P two refer represent to pressure, अगर देखिए जो पी वन और पी टू जो रिप्रेजेंट कर रहा है ना प्रेशर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और बी वन और बी टू जो रिप्रेजेंट करता है वेलोसिटी को, और rho one into rho two जो रिप्रेजेंट करता है स्पेसिफिक ग्रेविटी को, और Z one and Z two जो रिप्रेजेंट करता है एलिवेशन कहिए, या two point one and two पर जो हमारा टू पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है, पहला पॉइंट और दूसरे पॉइंट पर। Then the Bernoulli equation can be take the form. देखिए तो हम वहाँ पर ना बर्नौली इक्वेशन किस तरीके से ले सकते हैं, तो आपको पता ही होगा किस तरीके से होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, आप लोग जल्दी से देख लीजिए, ऑप्शन सभी को देख लेना, ऑप्शन आप लोग लगा भी दिए होंगे, ऑप्शन जल्दी से मिला लीजिए। ऑप्शन नंबर इसमें डी से हो जाएगा P one upon rho one into G plus B one upon B one square upon two G plus Z one equal to हो जाएगा P two upon rho two G plus B square B two square upon two G plus Z two हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं ना, डी जो बर्नौली थ्योरम होता है, जब कोई भी लॉस ना हो, जब कोई भी लॉस ना होगा तो सीधी सी बात हो जाएगी P P one upon rho one rho G plus B square upon two G plus Z one और P two upon rho G plus B square upon two G plus Z two, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, इसको जान लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कभी छोड़ता है। देखिए इस पर क्वेश्चन भी, इस पर न्यूमेरिकल भी पूछ लेता है, ठीक है, इसलिए आप लोग इसका, इसका जो ये हमारा थ्योरम है ना, इसको याद रखिएगा। चलिए अब और भी फैक्ट है ना उसको देख लीजिए। देखिए अभी हमने देखा ना जब कोई लॉस नहीं होता था हेड पर, जो when loss of energy, जब लॉस ऑफ एनर्जी हो जाएगी take place during flow liquid from one to two, जो हमारा लिक्विड जो प्रोसेस हमारा पहले पाइप के अकॉर्डिंग दूसरे जगह पर जब जाता था ना, तो उस पर एनर्जी जो लॉस हो रही है ना उसके अकॉर्डिंग जब हम देख लेंगे क्या हो जाएगा। देखिए क्या होगा, देखिए P one upon rho rho G plus B two B one square upon two G plus Z one equal to P two upon rho G plus B B two square upon two G plus Z two plus ये हेड लग जाएगा, ठीक है। ये हमारा जब एनर्जी लॉस होगा, जब एनर्जी लॉस हो जाएगी तब के लिए कह रहा है, जब एच इक्वल टू जो होगा ना हेड लॉस होता है, ठीक है। इतना फैक्ट जानना बहुत ज़रूरी हो, होता है आप लोग के लिए। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इन ए फ्लूइड मैकेनिक्स, एक फ्लूइड मैकेनिक्स में the continuity equation is a Is a mathematical statement embody the principle. देखिए एक फ्लूइड मैकेनिक्स में ना जो कंटिन्यूटी इक्वेशन होता है ना उसको मैथमेटिकली जब हम स्टेटमेंट देते हैं उसका जो प्रिंसिपल होता है किस तरीके से होता है, किस पर काम करता है। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा जल्दी से बताइए। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, ये कन्वर्जेशन ऑफ मास, ठीक है, जो कंजर्वेशन करता है मास को उसका डिपेंड करता है उसके प्रिंसिपल पर, ठीक है। चलिए इसके बारे में देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किस तरीके से कंजर्वेशन करता है मास को। In fluid mechanics, in fluid mechanics में the continuity equation is a ये मैथमेटिकली स्टेटमेंट एम्बॉडी, कंटिन्यूटी इक्वेशन को जो मैथमेटिकली स्टेटमेंट देते हैं ना एम्बॉडी को, the principle of conservation of mass, जो प्रिंसिपल होता है कंजर्वेशन मास का उस किस पर लगता है। देखिए जब यहाँ पर rho one A one into B one लगा देंगे इक्वल टू हो जाएगा rho two into B two into A two, ठीक है, इतना हो जाएगा। ये कब होगा, जब कंप्रेसिबल फ्लूइड के लिए होगा। जब इस पे ना हम ये रो वन हटा देंगे डेंसिटी, ठीक है, जब इसका मास हटा देंगे तो A one B one equal to A two B two होता है। ये इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए होता है, ठीक है। इतना फैक्ट जानना बहुत जरूरी था। चलिए अब देख लीजिए ना और भी फैक्ट है ना उसको भी देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए अगला फैक्ट देखिए, for an ideal and steady flow, एक आइडियल और स्टेडी फ्लो के लिए the total energy of fluid at a point is constant. Total energy जो होती है फ्लूइड की एक पॉइंट पर कांस्टेंट हो जाती है। Is the statement, वह स्टेटमेंट है, कौन सा स्टेटमेंट है ये बताना है। देखिए इस स्टेटमेंट को मुझे नहीं लगता कोई छोड़ेगा। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा जल्दी से बताइए। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। आपको पता है ना जहाँ पर सब आइडियल फ्लूइड हो जाए और स्टेडी फ्लो हो जाए तो वहाँ पर टोटल एनर्जी जो फ्लूइड होती है ना एक पॉइंट पर, ठीक है, वो बर्नौली इक्वेशन के अकॉर्डिंग ही रहती है, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में देख लीजिए। As per Bernoulli equation sum of pressure energy, पर जो बर्नौली इक्वेशन होती है उसमें सम हो जाती है प्रेशर एनर्जी वहाँ पर, और काइनेटिक एनर्जी और कह सकते हैं ना पोटेंशियल एनर्जी, ये सब एक कांस्टेंट के एक कांस्टेंट हो जाती है। स्ट्रिंग जो स्ट्रीम लाइन होती है या कहिए कि स्टेडी फ्लो होता है, इनकम्प्रेसिबल फ्लो होता है, ठीक है, तब वहाँ पर कांस्टेंट हो जाती है ये सभी एनर्जी। चलिए ये हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ना, इसको भी देख लीजिए। Consider a tank attached with an orifice of a diameter D. एक हम मान लेते हैं एक टैंक है ना, वो अटैच है किसके साथ है, एक ओरिफिस डायमीटर डी के साथ अटैच है, ठीक है। If H is the head of the liquid, ये डी जो है ना एच जो है हेड है लिक्विड का, above the centre of orifice, जो सेंटर जो ओरिफिस के सेंटर के ऊपर है। The theoretical velocity of the discharge, तो उसकी थ्योरेटिकल वेलोसिटी होगी डिस्चार्ज की, flow through the orifice is given by, तो वहाँ पर जो फ्लो होगा ओरिफिस का क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज क्या होगा, ये बताना है। देखिए क्या फ्लो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसमें आपको पता ही होगा, जो फ्लो होगा तो वेलोसिटी होगी, ऑप्शन नंबर इसमें डी बी सही हो जाएगा, अंडर रूट में टू जी एच, ठीक है, यही होता है। चलिए इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा, एज पर टोरिसियल लॉ, देखिए टोरिसियल से लॉ जो होती है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Velocity through orifice bottom of tank is given by, देखिए जो वेलोसिटी होगी वाटर टैंक में ओरिफिस पे, देखिए we equal to हो जाएगा under root two G H, जहाँ पर एच कह सकते हैं head of orifice, head above orifice होता है, जो हेड होता है ना ओरिफिस के ऊपर होता है। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इन द कैटेगरी, एक कैटेगरी जो होती है ना फ्लो, फ्लो मीटर्स की, head loss is at the least for, जो हेड लॉस होती है ना कि हम वहाँ पर हम क्या मांग क्या करने के लिए रख सकते हैं, ऑप्शन नंबर इसमें कहाँ पर रख सकते हैं, देखिए ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, वेंचुरी मीटर के लिए रखते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें बी सही था, सी सही था, ठीक है। अब देखिए venturi meter does not have flow separation, जो वेंचुरी मीटर होता है ना ये जो फ्लो होता है तो उस सेपरेशन नहीं करता है, do not gradually, और किसके लिए, किसके ड्यू टू ग्रेजुअली एक्सपेंशन, देखिए ग्रेजुअली एक्सपेंशन के लिए या हम कह सकते हैं ना हेड लॉस is minimum होता है, वहाँ पर कह सकते हैं वहाँ पर हेड लॉस मिनिमम होता है। जब वेंचुरी मीटर लग रहा है तो जाहिर सी बात है हेड लॉस जो होगा मिनिमम ही होगा, ठीक है। नेवियर स्टोक क्या होता है, देखिए Navier Stokes equation in fluid mechanics is derived, जो नेवियर स्टोक होता है ना फ्लूइड मैकेनिक्स में, उसको किस तरीके से हम कहाँ से प्राप्त करते हैं, ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर इसमें बी सही हो जाएगा, Newton second law of motion, जो न्यूटन जो न्यूटन की गति के द्वितीय नियम के अनुसार ना नेवियर स्टोक को हम स्टोक का जो इक्वेशन होता है ना उसको हम प्राप्त करते हैं, ठीक है। नेवियर स्टोक का इक्वेशन तो आपको पता ही होगा, वो कमेंट्स बॉक्स में आप लिख के जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए ये रहा हमारा, इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा। Navier Stokes equation is application of Newton second law of the motion of fluid elements, ठीक है, इसी पर डिपेंड करता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Euler's equation of water turbine is derived on the base of, देखिए जो एलर्स इक्वेशन होता है ना वाटर टरबाइन के जहाँ पर से हम प्राप्त कर सकते हैं, किस बेस पर प्राप्त करते हैं उसी में बताना है। इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा। देखिए rate of change of angular motion, जो एक रेट होता है ना एंगुलर मोशन को चेंज करने के लिए, ठीक है, उस पर हम इसको प्राप्त कर सकते हैं जो एलर्स इक्वेशन होता है वाटर टरबाइन के, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें फिलहाल सी सही था। चलिए इसके बारे में देख लीजिए। Euler's equation of for turbine is derived, जो एलर्स इक्वेशन के लिए टरबाइन जहाँ से ड्राइव किया जा सकता है न्यूटन सेकेंड लॉ, जो न्यूटन का सेकेंड लॉ होता है रिलेटेड टू एंगुलर मूवमेंट, जहाँ पर एंगुलर मूवमेंट लगता है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग या हम कह सकते हैं ना that is T equal to D upon D T, या हम इन टू जो vector R into M into vector B, ठीक है, इस पर डिपेंड करता है, ये न्यूटन सेकेंड लॉ है, ठीक है। चलिए और इसको हम इस तरीके से भी ले सकते हैं, टी इक्वल टू हो जाएगा पी रो इंटू क्यू, ये यहाँ ब्रैकेट में एक लगा देंगे ना, जहाँ पर बी जो वाटर लिक्विड होगा ना आर वन प्लस माइनस जो यहाँ पर लगा देंगे, बैक जो हमारा बी टू हो जाएगा वाटर टू में जहाँ पर जाएगा are to हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। चलिए इसको उतना फैक्ट, इस फैक्ट को नहीं यार ज़रूरी था, बस आपको यही ज़रूरी था, इतना ही, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये हमारा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Which of the following device is use to measure the air flow velocity in wind. जो ट्यूनल टेस्टिंग होती है ना, ट्यूनल टेस्टिंग में जहाँ पर हम मेजर करते हैं एयर फ्लो की वेलोसिटी को, ठीक है, वो किस डिवाइस से करते हैं आपको पता ही होगा। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, एयर जो एनीमोमीटर के द्वारा हम वेलोसिटी को मेजर करते हैं, ठीक है। चलिए इसके बारे में देख लीजिए ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Anemometer is a device use to measure the air flow velocity in wind tunnel से टेस्टिंग। विंड ट्यूनल टेस्टिंग को हम एयर फ्लो जो होता है ना उसकी वेलोसिटी मेजर करने के लिए एनीमोमीटर डिवाइस का यूज़ करते हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। देखिए दो स्टेटमेंट है ना, इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा स्टेटमेंट नहीं सही है आपको बताना है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। देखिए ये सभी स्टेटमेंट है ना, आपको बताना है। चलिए पहले देख लीजिए स्टेटमेंट, पहले देख लीजिए। When a, when a liquid is poured in a different shaped vessel with a base area same and equal height। देखिए हमसे कह रहा है जब एक लिक्विड जहाँ पर प्योर डिफरेंट शेप में हो जाए ना, जहाँ पर वेसल के साथ एरिया जो है समान हो जाए और या एक उसकी हाइट जो है ना उसकी इक्वल हो जाए, the apparent contradiction, the apparent contradiction for equal force at base, जो कंट्राडिक्शन होगा ना उस पर सभी बेस पर इक्वल फोर्स लगेगा, but different weight of liquid is hydrostatic paradox. जो ये डिफरेंट जो हमारा डिफरेंट लिक्विड होगा ना, देखिए डिफरेंट वेट जो होगा ना उसमें हाइड्रोस्टेटिक जो पैराडॉक्स होगा उस लिक्विड पर डिफरेंट होगा, देखिए। लेकिन जब उस पर होगा, देखिए जब दूसरा स्टेटमेंट क्या कर रहा है, Bernoulli equation is valid for inviscid liquid. Bernoulli equation जो होता है ना ये वैलिड होता है इनवाइस्ड लिक्विड पर। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, देखिए सभी स्टेटमेंट दोनों स्टेटमेंट पढ़ लिए होंगे, चलिए ये भी पढ़ लीजिए आप लोग जल्दी से। ऑप्शन नंबर इसमें फिलहाल तो बी सही है, देखिए बी सही है ना, ऑप्शन नंबर इसमें बोथ स्टेटमेंट, सभी स्टेटमेंट जो है दोनों स्टेटमेंट जो है ना सही है। First and second statement are individually true, दोनों स्टेटमेंट ट्रू सही है, लेकिन हम कह सकते हैं statement two is not the correct explanation of statement first statement, लेकिन जो दूसरा है ना वो पहले के अकॉर्डिंग एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, ठीक है। अब चलिए इसके बारे में देख लीजिए क्यों सही नहीं है। The Bernoulli equation is an approximately equation, जो बर्नौली इक्वेशन होता है ना ये लगभग इक्वेशन वैलिड होने के लिए केवल इनवाइस्ड रीजन ऑफ फ्लो होने के होना ये वहाँ की ये ज़रूरत नहीं होती है। वेयर जहाँ पर हम कह सकते हैं ना net viscous force are negligible, वहाँ पर जो नेट विस्कस फोर्स होगा ना बिल्कुल ही नहीं लगेगा, या कह सकते हैं small compare to inertial force, जो उसमें कह सकते हैं ना उसके अकॉर्डिंग बहुत ही कम लगेगा। जो विस्कस होगा इनर्टियल फोर्स के अकॉर्डिंग बहुत ही कम लगेगा, या ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, या हम कह सकते हैं प्रेशर फोर्स लगेगा, ठीक है। इन सब के अकॉर्डिंग वहाँ पर जो विस्कस फोर्स लगेगा बहुत ही कम लगता है, ठीक है, इसीलिए और दूसरा स्टेटमेंट गलत था, ठीक है, पहले स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। चलिए ये हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको जल्दी से बताइए। ये फ्लूइड जेट, ये फ्लूइड जेट है, ठीक है, discharge from twenty M M diameter, एक फ्लूइड जिसका डिस्चार्ज दिया है ट्वेंटी एम एम डायमीटर, और ओरिफिस ऑफ डायमीटर, जो ओरिफिस की डायमीटर है कितनी दिया है, seventy seventeen point five M M दिया है, और एट एट बेना कॉन्टेक्टा, और एक बेना कॉन्टेक्टा है, ठीक है। बेना कॉन्टेक्टा का फार्मूला लगाना, आप लोग बेना कॉन्टेक्टा का फार्मूला जल्दी से बताइएगा। देखिए the coefficient of contact contraction will be nearly, जो कोफिशिएंट होगा ना कॉन्ट्रैक्शन के किसके नियरली होगा, ऑप्शन नंबर इसमें यही बताना, जल्दी से बताइए। देखिए आप देख लीजिए, जल्दी जल्दी देख लीजिए आप लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, जो कोफिशिएंट होगा ना कॉन्ट्रैक्शन का, इक्वल टू हो जाएगा area of stream at vena contracta, जो एरिया होगी स्ट्रीम की जहाँ पर वेना कॉन्ट्रैक्टा लग रहा है, अपान एरिया ऑफ ओरिफिस, जो एरिया होगी ओरिफिस की। देखिए दोनों एरिया ही है, तो पहले एरिया जो कॉन्टेक्टा के एरिया है pi upon four D C square, यानी कॉन्टेक्टा का डायमीटर जो लगेगा, और दूसरा का जो हमारा दूसरा लगेगा ओरिफिस का डायमीटर है pi upon four into D का जो हमारा ओरिफिस का डायमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको इक्वल टू हम लिख सकते हैं ना, पाई अपान फोर से पाई अपान फोर कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा यही दोनों बचेगा, तो D C upon D O का होल स्क्वायर रख सकते हैं ना। देखिए अब यहाँ पर हम रख देंगे सेवनटीन पॉइंट फाइव जो हमारा कॉन्टेक्टा का डायमीटर दिया था, और ओरिफिस का डायमीटर जो दिया था टू पॉइंट टू दिया था, ठीक है। जब हम इसको कैलकुलेट करके सॉल्व करेंगे zero point seven six five आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर ना आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा, ठीक है। इसका देखिए in a Bernoulli's equation P upon rho g plus V square upon two g plus Z. ये देखिए बर्नौली इक्वेशन ये तो सबको पता होता है। एज टर्म रिप्रेजेंट, जो प्रोजेक्ट टर्म है ना वो क्या रिप्रेजेंट करता है, ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा ये आप लोग जल्दी से बताइएगा, कमेंट्स बॉक्स में लिख करके बताइएगा। और देखिए हमारे Yct Books के Official WEBSITE पर ना सभी प्रकार की बुक्स अवेलेबल होती हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार की बुक्स की जरूरत है तो हमारे Yct Books के Official WEBSITE पर जाकर के वहाँ से परचेज कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे पीडीएफ प्रोवाइड होते रहते हैं। और देखिए अगर कोई दिक्कत हो रही है ना तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिए रहते हैं, वहाँ पर आप लोग सीधे कांटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।